अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन and welcome to the diet show with Amna. नाज़रीन, प्रोग्राम को शुरू करते हैं। आज हमारा जो फोकस है ना, जो टॉपिक है वो बड़ा ज़्यादा अहम है, क्योंकि हर माँ के लिए, हर बाप के लिए ये टॉपिक बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, bachon ki sehat. यानी कि आज हमारा टॉपिक है मोटापा बच्चों में, और हम डिस्कस करेंगे कि इसको कैसे कम किया जा सकता है। और सबसे पहले प्रोग्राम को आगे बढ़ाने से पहले मैं ये ज़रूर कह दूं कि जो इस वक्त अभी जिन्होंने हमें ट्यून इन किया, हर बच्चे का मोटापा कम हो सकता है। तो कोई माँ इस वक्त ये मत सोचे कि मेरा बच्चा तो बहुत ज़्यादा मोटा हो रहा है और ये मुझे नहीं पता लग लग रहा कि कभी, क्योंकि क्लिनिक में मेरे साथ यही होता है, जब बच्चे आते हैं, पेरेंट्स लेके आते हैं, वो कहते हैं हो जाएगा कुछ हमारे बच्चे का। ऑफ कोर्स होगा, क्यों नहीं होगा, हर किसी का वज़न कम हो सकता है। जिस जो चीज़ ऊपर जाती है वो हमेशा नीचे भी आती है, हमेशा ये याद रखिएगा जी। तो आज हम बच्चों के मोटापे को डिस्कस करेंगे और आपको थोड़ा सा गाइड करेंगे कि आप इसमें बच्चे की मदद कैसे कर सकते हैं, क्योंकि जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ इस बच्चे के मोटापे को कम करने में है वो है आप, क्योंकि आप बच्चे के लिए खाना बना रहे हैं, आप बच्चे को इन्फ्लुएंस कर रहे हैं, आपकी बात बच्चा सुनता है, आप बच्चे के अंदर नए हैबिट्स, नई चीज़ें इनकॉर्पोरेट कर सकते हैं, उसको सिखा सकते हैं, उसको बता सकते हैं, उसको गाइड कर सकते हैं। और बहुत से तरीके हैं कि आप अपने बच्चे के लिए क्या कर सकते हैं कि उसका मोटापा किसी तरह कम हो जाए। I know बच्चे uh, जो स्पेशली सात साल से लेके तेरह साल की उम्र तक ज़रा से मूडी भी हो जाते हैं और uh, अपनी मर्ज़ी करते हैं, लेकिन अपनी मर्ज़ी तो हर बच्चा चाहता है ना, बड़े भी चाहते हैं अपनी मर्ज़ी, लेकिन बच्चे जो हैं ऑब्वियसली उनको बड़े नाराज़ भी नहीं करना चाहते, तो उनकी बात भी मान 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 मोस्टली मान जाते हैं। दादा दादी होते हैं घर में, फुप्पीज हो, होती हैं, खालाएँ होती हैं, तो सबकी सपोर्ट की इसमें ज़रूरत है। प्यार से बच्चे की डाइट को बदलना। एक तो सबसे ज़रूरी चीज़ ये है कि इस वक्त अगर आपके घर में डब्बे वाले खाने आ रहे हैं और पैकेट वाले जूस आ रहे हैं और बच्चा आ, मोटा है आ, और उसका वज़न तेज़ी से आपके सामने बढ़ रहा है, प्लीज़ उसको रोक दें, क्योंकि सबसे ज़्यादा जो चीज़ मोटापे में इजाफ़ा करती है वो है जंक फूड। क्योंकि जब वो स्कूल भी बहुत ज़्यादा मैंने रिसर्च की है अभी हाल ही में, और हमें ये पता चला है कि जो बच्चे अपना लंच बॉक्स स्कूल लेके जाते हैं उसके अंदर ज़्यादातर वो घर से वो डब्बे वाला खाना लेके आते हैं। तो वो जब वो डब्बे वाला, और या अगर डब्बे वाला खाना नहीं लेके आ रहे तो वो टक शॉप से कोई जूस या समोसा या कोई चीज़ ऐसी फ्राइड खा रहे हैं या स्प्रिंग रोल। एक तो ये है कि हमें नहीं पता कि वो किस तरीके से, किस किस जगह वो तैयार की जा रही है, उसमें जो फिलिंग की गई है वो किस गंदगी या कहाँ सफाई से बना है वो समोसा, सफाई से वो स्प्रिंग रोल बना है, ये बहुत सोचने की बात है। तो इसीलिए हमें एक तो ये सोचना है कि हम कोशिश, अगर बच्चा मोटा नहीं भी है, हम कोशिश ये करें कि उसको डब्बे वाला खाना आ, मतलब जो भी डब्बे में डाल के दें वो घर का बना हुआ हो, और उसको ज़्यादा ज़्यादा ये डिस्करेज करें कि जी टक शॉप की चीज़ मत खाएं और पैकेट वाले जूस मत पिएं। नाज़रीन, हम लेंगे यहाँ पे एक छोटी सी कॉल। बच्चों में मोटापा डिस्कस हो रहा है और अभी इस प्रोग्राम में होगा, और ऑफ कोर्स जो डाइट की बातें हैं वो तो हमारे इस प्रोग्राम का हिस्सा हैं ही, तो वो तो साथ साथ चलती रहेंगी। साथ ले लेते हैं जी एक क्विक कॉल। कौन है हमारे साथ? अस्सलाम वालेकुम।
हेलो, अस्सलाम वालेकुम।
जी अस्सलाम वालेकुम जी, कौन बोल रहा है?
मैं शगुफ्ता बोल रही हूँ मैम।
जी शगुफ्ता, कैसी हैं आप? ठीक हैं, खैरियत से?
ठीक जी, ठीक हूँ।
जी बताइए।
हाँ, मुझे आपका डाइट प्लान मिल गया
अच्छा मिल गया, एक्सेलेंट, गुड जॉब जी।
और मैंने शुरू भी कर दिया, मुझे चार दिन हो गए स्टार्ट किए।
अच्छा, तो कैसा महसूस हो रहा है?
पहले से बहुत ज़्यादा बेहतर। मैं जो अपनी डाइट करती थी उससे तो मुझे इतनी वीकनेस फील होती थी, आपके डाइट से तो बिल्कुल भी ऐसा नहीं है।
वेरी गुड, एक्सेलेंट। मैं मुझे बड़ी खुशी हुई है। इंशाअल्लाह ताला आपके नतीजे की भी बहुत इसी तरह अच्छे आएंगे। डट के रहिएगा अपना डाइट प्लान सख्ती से।
अच्छा, वो मैंने आपसे एक बात पूछनी थी, वो जो है ना, मैं दूध प्लेन नहीं पी सकती, अगर मैं diet sugar syrup sorry red syrup डाल के पी लूँ तो?
जी नहीं नहीं, रेड सिरप में तो प्योर शुगर है ना,
नहीं नहीं, डाइट भी है उसमें।
और फूड कलर भी है। नहीं, फूड कलर भी तो है ना, एडिटिव्स भी तो हैं उसमें, प्रिजर्वेटिव्स भी तो हैं।
ऐसे प्लेन दूध से मुझे वॉमिट होना शुरू हो जाता है।
अच्छा, तो उसमें उसमें थोड़ा सा गुड़ डाल लेना, गुड़ डाल सकती है, या उसमें थोड़ा सा माइलो डाल लें, चॉकलेट डाल लें, कॉफ़ी डाल लें।
हाँ सही। और मैंने आपसे पूछना था, अगर अ, ये गाजर का जो जूस है, इस, अ, इसके अल्टरनेट हम जो तरबूज को शेक करके पी लें शुगर के बगैर।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, लेकिन लेकिन तरबूज के जूस में ये ख्याल कीजिएगा कि ज़्यादा देर उसको रखा हुआ नहीं छोड़ सकते, वो ख़राब हो जाता है। तो अगर तरबूज का जूस पीना है तो उसी वक्त निकालें और उसी वक्त पी लें।
और अ, वो आपने जौ का दलिया बताया ना, वैसे वो मैंने मंगवा लिया, गंदम का जो दलिया होता है वो यूज़ कर सकते हैं?
जी वो भी यूज़ कर सकते हैं, वो भी बहुत अच्छा, दोनों दोनों बहुत अच्छे हैं।
अ- अच्छा, आपने एक दफ़ा वो टीवी पे बताया था कि साबूदाना का इस्तेमाल कर सकते हैं।
जी हाँ, बहुत अच्छी चीज़ है साबूदाना, पेट को बहुत साफ कर देता है, जो गैसेस होती हैं वो सारी निकल जाती हैं पेट में से।
अच्छा, हम जो अ, दूध से बनाए या पानी में बनाइए खाएं वो?
बेहतर ये है कि पानी में बनाएं और ऊपर से थोड़ा सा दूध डाल लें, skimmed milk, low fat milk.
चलें ठीक है।
ठीक है, okay Shagufta, good luck, thank you very much जी, बहुत शुक्रिया आपकी कॉल का।
और आपका डाइट plan बहुत अच्छा था।
नाज़रीन, हम अपने टॉपिक पे वापस आ जाते हैं जो कि है obesity, यानी कि मोटापा बच्चों में। और हम ये डिस्कस करें कि हम कैसे पेरेंट्स को गाइड कर सकते हैं कि उनके बच्चे का मोटापा जल्दी जल्दी कम हो जाए, और ऑफ कोर्स हो जाएगा। सबसे पहले तो नाज़रीन आपने ये करना है कि बच्चे को टीवी के आगे बिठा के खाना नहीं देना, या कोई वीडियो गेम के खेल रहा हो और साथ खाना खा रहा हो, ये बिल्कुल ऐसे नहीं करना। या किसी कंप्यूटर की स्क्रीन के आगे बैठा हुआ है और उसके साथ उस वक्त खाना नहीं देना। उसमें क्या होता है कि इन तीनों चीज़ों में, चाहे वो टीवी हो, चाहे वो कंप्यूटर हो, चाहे वो वीडियो गेम हो, बच्चा ज़्यादा खाने लगता है, उसको ख्याल नहीं रहता कि मैं कितना खा रहा हूँ, क्या कितनी इनटेक हो रही है। इसीलिए बहुत ज़रूरी है कि सब मिल बैठ के खाएं, इकट्ठे टेबल पे अपने सामने बच्चे को खाना दें, और जब और उसे पूछते रहें कि पेट भर गया है। अगर उसका पेट भर गया है, चाहे प्लेट में थोड़ा सा खाना बच भी गया है, कोई बात नहीं, उसको उस वक्त उसको उठा दें वहाँ से मेज़ से, ताकि आप वो ओवरफुल ना हो। मतलब कि वो जब फुल भी हो जाए तब भी वो प्लेट साफ करने के के, के लिए वो ज़्यादा उसकी इंटेक हो जाए। तो एक तो पहली बात तो ये कि कोई टीवी स्क्रीन के आगे नहीं बैठ के खाना खाना, टेबल पे बैठ के खाना है, आपके साथ बैठ के खाना है। दूसरा ये कि पोर्शन कंट्रोल का बहुत ज़्यादा ख्याल कीजिएगा, जब पेट बच्चे का भर जाए उसके बाद और उसको खाने के लिए मत दीजिए। दूसरी बात यह है कि घर में जो भी सेंटर की जगह है, चाहे वो टीवी लाउंज हो, वहाँ पे अगर कोई मेज़ है, वहाँ पे हमेशा हर रोज़ कोई ना कोई रंग बिरंगा फल हमेशा रख दीजिए। कभी तरबूज काट के रख दें, कभी गाजरें, कभी मूली, कभी खीरा, उस पर थोड़ा सा चाट मसाला वगैरह लगा के बच्चों को हमेशा इस किस्म की चीज़ अच्छी भी लगती है। और आजकल इतने सारे फल भी आए हुए हैं मार्केट में, खरबूजा है, ये काट के अगर आप सामने रख दें तो हमेशा बच्चा, आप देख लें, रंग जो है वो बच्चे को अट्रैक्ट करता है। आ, आते जाते अगर आप कहेंगे कि ये खा लो तो वो कभी नहीं खाएगा, लेकिन अगर आप सामने रख देंगे तो वो खुद ब खुद ही कुछ ना कुछ तो आके उठाएगा, उससे उसको सिर्फ फ़ायदा होगा। लेकिन एक बहुत ज़रूरी चीज़ है जो बच्चे की ज़िंदगी में हमें ऐड करनी है, और as parents, as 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 उनके माँ बाप के होने के नाते हमें ये बहुत ज़रूरी है कि हम खुद उनको पुश करें ये चीज़ ऐड करने से पहले। लेकिन पहले हम ले लेते हैं जी एक कॉल। कौन है हमारे साथ? अस्सलाम वालेकुम।
हेलो, अस्सलाम वालेकुम।
अस्सलाम वालेकुम जी, कौन बोल रहा है?
साइमा बात कर रही हूँ लाहौर।
जी साइमा, कैसी हैं आप? ठीक हैं, खैरियत से?
ठीक है, आप सुनाएं। ठीक हूँ बस।
बिल्कुल अल्लाह का शुक्र, आप सुनाएं।
मैंने ये पूछना था कि मैं अगर खाना कम कर दूं
हम्म जी जी बोलें। टीवी का वॉल्यूम थोड़ा सा ज़रा कम कर लें।
दो तीन दिन के, मैं अगर खाना छोड़ दूं दो तीन दिन के, कम कर दूं खाना, तो मेरे सर में दो तीन दिन के बाद दर्द शुरू हो जाती है।
नहीं तो आपने छोड़ना तो नहीं है बिल्कुल, खाना छोड़ देंगी तो फिर जब शुरू करेंगी तो इतना ज़्यादा उसकी इंटेक इतनी एकदम ज़्यादा बगैर you know हमें हम रियलाइज़ नहीं करते, एकदम इतनी ज़्यादा बढ़ जाती है कि उससे फिर वेट और भी ज़्यादा बढ़ने लगता है। आपने खाना बिल्कुल बंद करना ही नहीं है।
खाना खाने के पोर्शन सिर्फ कम करने हैं।
कम। अच्छा।
जिस तरह मैं आपको एक एक मिसाल देती हूँ, जैसे आज आपने दोपहर में अगर डेढ़ रोटी खाई है और उसके साथ थोड़े से चावल भी लिए हैं, बिरयानी वगैरह भी ली है और साथ दाल और सब्ज़ी भी खाई है, तो आप आ, कल ये करें कि वो चावल हटा दें, सिर्फ एक रोटी से दाल और सब्ज़ी खा लें, तो खाना तो हो गया ना कम।
जी जी। जी जी।
तो इस तरीके से अगर आप करें और बगैर डाइट प्लान भी ना इस्तेमाल करें, आपका चार के जी महीने का गिर जाएगा। मैं आपको गारंटी करके दे रही हूँ, आप ट्राई तो करें, लेकिन उसके साथ एक्सरसाइज बहुत ज़रूरी है।
जी, मैं वॉक कर रही हूँ तकरीबन आधा पौना घंटा।
आप वॉक करें आप सिक्सटी मिनट्स, एक घंटा
जी जी कर।
रोज़।
जौ का दलिया किस लिए खाना है? वो भी वेट कम करता है?
वो कम आ, इस तरीके से करता है, एक तो उसमें फाइबर होता है आ, जो आपकी बॉडी में शुगर और कोलेस्ट्रॉल, एक तो उसको भी कम करता है, और आपको काफ़ी देर आपका पेट जो है वो भरा हुआ रखता है क्योंकि वो फाइबर होता है, तो इसलिए इतनी भूख भी नहीं लगती इतनी जल्दी।
तो वो बगैर चीनी के खाना है?
जी हाँ बिल्कुल, बगैर चीनी के। उसमें थोड़ा सा सेब कद्दूकश करके डालें ताकि वो स्वीटन हो जाए।
अच्छा, कुछ करके।
ठीक है जी,
चलें चलें, ठीक है।
Thank you जी, बहुत शुक्रिया आपकी कॉल का। दूसरी कॉल लेंगे जी, कौन है हमारे साथ? अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम सलाम, अस्सलाम वालेकुम।
अस्सलाम वालेकुम जी, जी बताइए क्या खिदमत कर सकती हूँ मैं आपकी?
जी मैं मानूर बोल रही हूँ मर्दान से।
जी अस्सलाम वालेकुम जी। जी मानूर।
वालेकुम सलाम। जी मुझे डाइट प्लान चाहिए आपका।
अच्छा जी ठीक है जी, आ, आप प्लीज़ लाइन पे रहिएगा, कंट्रोल रूम में प्लीज़ अपना पूरा नाम और एड्रेस नोट करवा दें।
अच्छा जी, मेहरबानी।
ठीक है जी, बहुत शुक्रिया जी।
जी मुझे आपसे एक बात करनी थी।
जी जी जी
आ, जब से मैंने आपका प्रोग्राम देखना शुरू किया है ना, तो मेरा वजन था इक्यानवे, तो अब चौरासी तक आ गया है, लेकिन बहुत स्लो स्लो वो कम हो रहा है ना, इसलिए।
हम्म
जी मेहरबानी।
जी इंशाल्लाह हम आपको डाइट प्लान ज़रूर भेजेंगे, आप प्लीज़ लाइन पे रहिएगा और कंट्रोल रूम में प्लीज़ अपना पूरा नाम और एड्रेस नोट करवा दीजिए।
Okay, मेहरबानी बहुत बहुत।
Thank you very much ji for calling, बहुत शुक्रिया जी। नाज़रीन हम आ जाते हैं बैक टू our topic जो कि है मोटापा बच्चों में। एक सबसे ज़्यादा क्रिटिकल ज़रूरी बात वो ये है कि बच्चों को एक घंटा फिज़िकल एक्टिविटी करानी बहुत ज़रूरी है। या तो वो बाहर जाके फ्रिस्बी खेलें, स्किपिंग करें, क्रिकेट खेलें अगर लड़के हैं, नहीं तो उनको किसी क्लब में ले जाएँ, उनको स्विमिंग कराएँ, आजकल खूब सारी गर्मी है, कोई टेनिस खेलें, स्क्वॉश खेलें। एक घंटा फिज़िकल कार्डियो एक्टिविटी बहुत is vital, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है वेट लॉस में। बच्चे बच्चा जब तक फिज़िकली एक्टिव नहीं होगा, ये उसके लिए मेंटली बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और फिज़िकली भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। नाज़रीन हमारा टॉपिक है मोटापा बच्चों में और अभी वक्त हुआ एक छोटी सी ब्रेक का, वापस आके और भी बहुत सी चीज़ें इस हवाले से डिस्कस करेंगे और पेरेंट्स को गाइड करेंगे और डाइट प्लान्स का सिलसिला तो जारी रहेगा। Don't go away, stay tuned to us and we'll be right back.
Welcome back नाजरीन, आप देख रहे हैं the diet show with Amna और आज टॉपिक है bachon main motapa और इसका क्या किया जा सकता है। इसका सब कुछ किया जा सकता है, सब बच्चों का मोटापा कम किया जा सकता है, लेकिन थोड़ी सी सपोर्ट हमें पेरेंट्स की ऑफ कोर्स चाहिए और ऑफ कोर्स पेरेंट्स ही की सपोर्ट से सब कुछ हो सकता है, लेकिन हमें उन उनकी थोड़ी सी रूटीन बदलनी है। जैसे मैंने अभी पहले भी कहा कि उनको दो घंटे से ज़्यादा एक तो टीवी देखना नहीं इजाज़त होनी चाहिए। बेसिकली हम रियलाइज़ नहीं करते, दो से चार से छः घंटे हो जाते हैं और बच्चे बस सोफे के आगे, टीवी के आगे बैठे होते हैं। ये बहुत ज़्यादा यही कॉज है सबसे ज़्यादा मोटापे में, because बच्चे बैठे रहते हैं, एक्टिविटी नहीं होती, फिज़िकल मूवमेंट नहीं होती और यहीं से सारे जो आंतों में uh, मोटापे के सेल्स बढ़ने शुरू हो जाते हैं। तो यही चीज़ हमें फ़ौरन एक तो कंट्रोल करनी है, एक तो एक्सरसाइज जैसे मैंने ब्रेक से पहले बताया, और दूसरा ये बिस्किट्स। नाज़रीन, बिस्किट्स बिल्कुल लंच पे आपने देने ही नहीं है बच्चों को। बहुत दफ़ा ये होता है कि एक रिसर्च हम अभी कंडक्ट कर रहे थे आ, और उसमें हमने स्कूल्स के लंच बॉक्स बॉक्सेस बच्चों के देखे कि बच्चे क्या लेके आ रहे हैं लंच पे, तो बहुत से बच्चे ला रहे हैं कि जी जैसे चॉकलेट स्प्रेड वाला सैंडविच, चिकन स्प्रेड वाला सैंडविच, दूसरा बिस्किट्स, रैपर वाले बिस्किट्स जो मिलते हैं। नाज़रीन, एक तो ये मैंने बताना है आपको कि मैं नाम नहीं लूँगी कंपनीज़ का, लेकिन ये चिकन स्प्रेड्स और ये चॉकलेट स्प्रेड्स ये मोटापे को आवाज़ देना है। ये सिर्फ इनमें इतना ज़्यादा प्रिजर्वेटिव्स, इतने एडिटिव्स, इतना I know chocolate spread बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद है, लेकिन एक दफ़ा हफ्ते में तो चलें ठीक है, लेकिन रोज़ चिकन स्प्रेड और स्पेशली इन ये जो बॉटल्स में आता है, आपको नहीं पता ये कब से पैकेज किया हुआ है, कब से वहाँ पड़ा हुआ है। अगर चिकन स्प्रेड देना है तो आप घर में बनाएं, ज़रूर दें चिकन स्प्रेड, बहुत अच्छी चीज़ है, लेकिन घर में ख़ुद बनाएं, रेशा करें, मुर्गी को उबाल के और उसके अंदर मेयोनीज़ डालें और जो भी डिफरेंट फ्लेवरिंग्स आप डाल सकते हैं, वाइट पेपर डाल सकते हैं, काली मिर्च डाल सकते हैं, थोड़ा सा खीरा चॉप करके डाल सकते हैं, थोड़ी सी गाजरें डाल सकते हैं और उसी तरह मिक्सचर थोड़ा सा मक्खन डाल सकते हैं और यही मिक्सचर बच्चे के लिए फ़ायदेमंद होगा बनिस्बत पैकेज वाली चीज़, यानी कि वो जो डब्बे वाले खाने उनको फ्राई करना। और मैं नाम नहीं लूँगी बट होते तो बड़े मज़े के हैं, मुझे भी बड़े मज़े के लगते हैं, लेकिन उनसे ज़्यादा ख़राब चीज़ आपके बच्चे के लिए नहीं हो सकती। पहली बात यह है कि आपने पैकेज खाने का बंद बंद करना है, उसको बच्चे को सामने टीवी के इतनी देर नहीं देखना है, फिजिकल एक्टिविटी करानी है, दौड़ लगवानी है, अगर और कोई एक्सरसाइज नहीं है तो सिर्फ दौड़ लगवाएं एक घंटा, खुद साथ चले जाएं ताकि बच्चे को इंकरेजमेंट हो और वो आपको देखेगा वहाँ बैठा हुआ तो वो ज़रूर, अगर एक घंटे में से चालीस मिनट भी कर ले तो वो भी बहुत अच्छा। कहीं ना कहीं तो शुरुआत बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, फिजिकल एक्टिविटी क्रिटिकल है। दूसरी बात मैं ये भी ज़रूर कहना चाहूँगी कि जो बारह साल से ऊपर, बारह साल से जिनकी उम्र ज़्यादा है बच्चों की और उनमें मोटापा है, तो उनमें एक दवाई दी जाती है जेनेकॉल।
बट हम डाइटिशियंस, न्यूट्रिशनिस्ट जो पाकिस्तान में बेस्ड हैं, वो ज़्यादा हम इस दवाई को नहीं रेकमेंड करते, because हमारी uh, जो पाकिस्तान की एसोसिएशन है, मेडिकल एसोसिएशन एसोसिएशन उसने इसको अप्रूव नहीं किया, because बहुत से पेरेंट्स के ऊपर होता है कि वो ये दवाई देना चाहें, बट ऑफकोर्स दवाई अवेलेबल है और वो आपका मेडिकल डॉक्टर आपको प्रिस्क्राइब कर सकता है। अमेरिका में जो कि एफ डी ए जो है उसने इस दवाई को बिल्कुल अप्रूव किया, अमरीका में बिल्कुल ये अवेलेबल है और वहाँ के बच्चों में दी भी जा रही है। इसका नाम है जेनिकॉल। नाज़रीन, लेकिन बात असल में ये है कि सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि हम अपने बच्चे की डाइट कंट्रोल करें, उसके पोर्शन का ख्याल करें और कोशिश करें कि स्नैक्स जो हैं वो सेहतमंद हों, घर में बने हुए हों, और ये बाहर की पैकेज वाली चीज़ें, जूसेस, ये सारे आप घर में लाना भी बंद कर दें और इनको देना भी बंद कर दें, स्पेशली जब बच्चे सामने टीवी के बैठे होते हैं। और ये आजकल जो माइक्रोवेव के अंदर पॉपकॉर्न जो फूल के तैयार हो जाते हैं, वो होते तो बड़े मज़े के हैं, लेकिन माइक्रोवेव बिल्कुल अपने घर में I know सहूलत के लिए है, लेकिन उसको तो बिल्कुल बंद कर दें, क्योंकि जो रेज़ है ना वो कार्सिनोजेनिक है, यानी कि कैंसरस है। तो वो जो जितनी जिस चीज़ में उसकी रेज़ जा रही है वो आपकी रिस्क बढ़ा रहा है। तो बेहतर है कि आप रिस्क पे क्यों हो, माइक्रोवेव को बंद करें, अवन में चीज़ गर्म करें, चूल्हे पे करें, और माइक्रोवेव का जितना कम से कम इस्तेमाल है। और स्पेशली अगर आपने करना है माइक्रोवेव का इस्तेमाल तो प्लीज़ प्लास्टिक के बर्तनों में प्लीज़ मत कीजिएगा, क्योंकि वो और चीज़ को और भी ज़्यादा प्लास्टिक जो है वो रिएक्ट करता है। अगर आपने कोई चीज़ गर्म करनी है तो आप प्लीज़ ग्लास यानी कि शीशे का, का बर्तन या शीशे का प्याला इस्तेमाल करें और प्लास्टिक से दूर रहें। तो नाज़रीन, ये छोटी छोटी चेंजेस अगर हम लेके आएंगे, बल्कि बच्चों के क्या अपने ही लाइफस्टाइल में लेके आएंगे, तो मोटापा आप देखेंगे कितनी तेज़ी से ड्रॉप होता है। और ये भी आपको खुशखबरी बता दूं कि बच्चों में मोटापा बहुत आसानी से और बहुत आराम से कम हो जाता है, क्योंकि उम, उनकी उम्र इतनी कम होती है कि वो बहुत आसानी से इस वज़न से हमेशा के लिए छुटकारा पा सकते हैं। लेकिन सिर्फ उनको पेरेंट्स की सपोर्ट चाहिए, जो ऑब्वियसली इंशाल्लाह उनके पास होती है, और उनकी थोड़ी सी पुश चाहिए, उनको थोड़ी सी गाइडेंस चाहिए ताकि वो सही तरीके से अपने ईटिंग पैटर्न की तरफ जा सकें। और एक दफ़ा उनको आदत हो जाएगी ना, तो फिर वो कभी भी अपने पुराने पैटर्न की तरफ नहीं आएंगे, क्योंकि उनको पता होगा कि हाँ आज मामा ने ये बनाया, आज ये चिकन स्प्रेड है, ये घर का है, ये बड़ा मज़ेदार है। किसी ना किसी तरह उनको रिवॉर्ड करें, उनको बताएं जब उनको उन्होंने बहुत अच्छा काम किया, उनको कहें कि मैं आपके लिए एक स्पेशल चीज़ बनाई है। और I am sure बच्चे हैं, वो तो हर चीज़ नई ट्राई करना चाहेंगे, तो जब वो नई चीज़ ट्राई करना चाहेंगे और वो उनको अच्छी लगी तो फिर वो उनके मैटर ऑफ हैबिट बन जाएगी, उनको वो चीज़ पसंद आने लगेगी और वो मांगने लगेंगे। और जिस तरीके से मैंने कहा कि आप अपने घर में एक सेंटर जो भी टेबल है जहाँ पे सारे बच्चे जमा होते हैं या आते जाते हैं, उनका उनको नज़र आ रही होती है, रास्ते में कोई ऐसी चीज़ रख दें कि हमेशा आते जाते उन्होंने उठा के खा ली। हमेशा ये होता है कि गाजरें अगर पड़ी होती हैं तो बच्चा उठा लेते हैं, रंग उनको अट्रैक्ट करता है। अंगूर अगर सीज़न में है वो पड़े में वो वो काट के रख दिए, वो वहाँ से उठा लेंगे। आम के फांके काट के रखती हैं, वो आते जाते बच्चा उठा लेगा। तो इसी तरीके से बच्चे को फ्रूट की आदत और वेजिटेबल्स का उनका जो पैलेट है वो अग्री करना शुरू कर जाएगा, ऑब्वियसली फास्ट फूड से हट के इन चीज़ों की तरफ। तो जब उनको उनकी पैलेट इस तरफ आ जाएगी तो फिर तो मसला ही सारा हल हो गया, क्योंकि वो तो लेटर इन लाइफ जाके इन चीज़ों को तरजीह देना शुरू हो जाएंगे। तो नाज़रीन, मुझे उम्मीद है कि ये छोटी सी टिप्स आपको फ़ायदेमंद इंशाअल्लाह ताला साबित होंगी। तो इंशाअल्लाह ताला कल आपसे फिर मुलाकात होगी। मुझे कल तक के लिए इजाज़त दीजिए, खुदा हाफिज़।